एक्सरसाइज 3.2 का क्वेश्चन नंबर सेवन लेके आ गया हूँ गाइस। इसमें दो इक्वेशन दिया हुआ है, ठीक है, ये दिया हुआ है और इसमें ये कह रहा है जो इससे एक ग्राफ बनाओ, और जो ग्राफ बनेगा मैं आपको बताता हूँ, ऐसे ग्राफ इसमें कह रहा है जो ग्राफ बनाओ इसमें ना कुछ ऐसे ट्रायंगल टाइप का ग्राफ बनेगा, ठीक है। ये जो बीच में ट्रायंगल होगा, होता, होगा, होगा ऐसे दो लाइन होगा तो ऐसे ट्रायंगल बनेगा, और कह रहा है जी इसको हाइड करो, मतलब इसको कलर कर दो, ठीक है, इसको कलर कर दो। और कह रहा है जी इसका जो एक्स एक्सिस पर जो भी बनेगा, मान लो एक्स एक्सिस पे यहाँ पर बन रहा है, ये एक्स एक्सिस है, ठीक है, ये भी एक्स एक्सिस है, ठीक है, तो ये दोनों कोऑर्डिनेट बताओ, और मतलब निर्देशांक बताओ। कोऑर्डिनेट को हम हिंदी में निर्देशांक कहते हैं, ठीक है, निर्देशांक कहते हैं। और मतलब इसका कह रहा है तीनों कोऑर्डिनेट बताओ, तो ये एक बन जाएगा कोऑर्डिनेट, यहाँ पर कुछ आएगा, जैसे मान लो टू थ्री आ गया, जैसे यहाँ पर टू और फोर आ गया, यहाँ पर जीरो फाइव आ गया, ऐसे कुछ, ठीक है। तो ऐसा जो कोऑर्डिनेट आएगा तो ये तीनों निर्देशांक मतलब तीनों कोऑर्डिनेट बताओ और इस ट्रायंगल को क्या करो, कलर करो, ये सवाल कह रहा है, ठीक है। तो अब हम हमें बस वही ग्राफ बनाना है और आपने बहुत अच्छे तरीके से ग्राफ बनाने के लिए सीख लिया होगा। तो ये रहा इक्वेशन है हमारे पास, लेकिन इसमें थोड़ा सा हमें क्या करना होगा, चेंज करना होगा। तो मैं क्या करता हूँ, x minus y equal to आ जाएगा माइनस वन, ठीक है, ये आ गया हमारा इक्वेशन फर्स्ट। और इसको क्या करूँगा मैं, three x plus two y equal to twelve, ये आ गया इक्वेशन टू। बस उसी तरीके से हम क्या करेंगे, from equation one, equation one से चलेंगे हम, ठीक है। और इक्वेशन वन में क्या है, x minus y plus one, sorry x minus y, एक minute, x minus y equal minus one है, ठीक है। तो इससे, इससे क्या हो जाएगा, आ, मैं क्या करता हूँ इसमें एक्स इक्वल लिख देता हूँ, तो एक्स इक्वल हो जाएगा माइनस वन प्लस वाई, मतलब इसे हम अगर रीअरेंज कर दो तो आप इसे x equal y minus one लिख सकते हो, ठीक है, वाई माइनस वन आपने लिख दिया। अब देखो अब क्या करेंगे हम, इसमें वैल्यू पुट करते रहेंगे, है ना, y का वैल्यू मैं पुट कर देता हूँ। मान लो मैंने क्या करा, लेट y इक्वल मान लो मैंने वन पुट कर दिया, अगर y इक्वल वन पुट करा तो x इक्वल कितना हो जाएगा, वन माइनस वन यानी कि जीरो आ गया। फिर मैं क्या करूँगा, लेट y इक्वल मैं क्या करता हूँ, टू पुट कर देता हूँ, तो x इक्वल कितना हो जाएगा, टू माइनस वन यानी कि वन आ गया, ठीक है। उसी तरीके से मैं क्या करूंगा, लेट वाई इक्वल मैं थ्री पुट कर देता हूं, तो x इक्वल कितना आ जाएगा, थ्री माइनस वन यानी कि ये टू, ठीक है। तो इसका टेबल में बना लेता हूं, तो इसका टेबल में टेबल वन, बस सिमिलरली उसी तरीके का जैसे हम इसमें बनाते हैं, ठीक है। ये रहा टेबल बना दिया मैंने, ये x हो गया, ये y हो गया इसमें, है ना। अभी देखो हमने x का वैल्यू स्टार्टिंग में क्या माना था, x, सॉरी Uh, सबसे पहले हमने क्या करा था, लेट y इक्वल वन, तो y का वैल्यू सबसे पहले मैंने वन माना तो x का वैल्यू जीरो आ गया। फिर y का वैल्यू हमने क्या माना, टू माना, तो x का वैल्यू वन आ गया था। फिर y का वैल्यू हमने थ्री माना तो x का वैल्यू टू आ गया था, ठीक है। उसी तरीके से हम फ्रॉम इक्वेशन टू से चलते हैं। तो मैंने फ्रॉम इक्वेशन टू लिख दिया, तो इक्वेशन टू है जो three x plus two y equal to twelve. तो गाइस मैंने क्या करा, यहाँ पर टू वाई को इधर ही रहने दिया और थ्री एक्स को मैं इधर शिफ्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो आप किसी को भी कर सकते हो, थ्री एक्स को उधर रख सकते हो, टू वाई को उधर शिफ्ट कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको जिस तरीके से अच्छे से समझ में आ जाए। मैंने लिखा two y equal to twelve minus three x, ठीक है, क्योंकि ट्वेल्व माइनस थ्री एक्स हो जाएगा और वाई इक्वल क्या हो जाएगा, twelve minus three x by में टू। तो अब हम क्या करेंगे गाइस, एक्स का वैल्यू हम पुट करते जाएंगे, ठीक है। तो एक्स का वैल्यू मैं क्या करूंगा, पुट करूंगा। जैसे मान लो आ, मैंने क्या करा, एक्स का वैल्यू मान लो मैंने ज़ीरो पुट कर दिया, ठीक है। अगर मान लो मैंने एक्स का वैल्यू ज़ीरो पुट कर दिया तो यहाँ पर वाई इक्वल कितना आ जाएगा, ट्वेल्व माइनस, ये तो पूरा जीरो आ जाएगा, थ्री को जीरो से मल्टीप्लाई करो तो जीरो हो जाएगा ना, ट्वेल्व माइनस जीरो अब बाय में टू, ये आ जाएगा ट्वेल्व बाई टू, यानी कि ये आ गया छः। सिमिलरली मैं क्या करूँगा, लेट एक्स इक्वल मैं क्या कर देता हूँ, अब टू मान लेता हूँ, ठीक है। एक्स इक्वल अगर मैंने टू मान लिया तो वाई इक्वल आ जाएगा क्या, ट्वेल्व माइनस थ्री टू जा थ्री टू हो जाएगा टू, तो यानी कि ट्वेल्व माइनस सिक्स बाय में टू, ये आ जाएगा सिक्स बाय टू, यानी कि अगर आप कैंसिल करोगे तो थ्री आ जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से आप क्या करोगे, लेट एक्स इक्वल मैं क्या कर लेता हूँ, अब फोर मान लेता हूँ, ठीक है। तो वाई इक्वल आ जाएगा ट्वेल्व माइनस फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व बाय में टू, तो ये आ जाएगा zero by two equal to ये आ गया जीरो। इसी तरह से मैं क्या करूँगा, इसका टेबल बना लूँगा, टेबल टू। तो इसका टेबल मैं बना लेता हूँ, उसके बाद फिर इसका ग्राफ ड्रॉ कर लूँगा मैं, ठीक है। तो इसका टेबल मैंने ये रहा एक्स, ये रहा वाई, मैंने एक्स सबसे पहले जीरो पुट करा था, ठीक है, और तो हमारा आंसर छः आया था। फिर हमने एक्स का वैल्यू टू पुट करा तो हमारा आंसर थ्री आया था। फिर हमने एक्स का वैल्यू फिर हमने एक्स का वैल्यू फोर पुट करा तो वाई का वैल्यू जीरो आया था, ठीक है। तो अब हम ग्राफ इसका मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइस मैंने ग्राफ बना लिया है, जैसे ग्राफ बनता है वैसे मैंने बना लिया है। एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, और यहाँ पर जीरो है, one two three four five six seven, यहाँ पर one two three four five six seven, ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, ठीक है। तो अभी मैं क्या कर लेता हूँ, यहाँ पर भी ये माइनस वन, यहाँ पर माइनस टू पुट कर देता हूँ, ठीक है। अब देखो और यहाँ भी कर दो आप माइनस वन माइनस टू, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे हम, सबसे पहले इसका टेबल वन देखो। अब टेबल वन में है एक्स का वैल्यू ज़ीरो तो वाई का वन है, ठीक है। एक्स का वैल्यू अगर ज़ीरो है तो वाई का वैल्यू वन है, यानी कि ये यहाँ पर एक बन गया पॉइंट हमारा। दूसरा है एक्स का वैल्यू वन है तो वाई का वैल्यू टू है, तो एक्स का वैल्यू अगर वन है तो वाई का वैल्यू टू है, ये यहाँ पर कट करेगा, ठीक है, ये यहाँ पर कट करेगा। ये क्या था, ये था आपका जीरो और वन का, ये जीरो और वन का कोऑर्डिनेट था, ये है वन और टू का कोऑर्डिनेट है, वन और टू का कोऑर्डिनेट है, मतलब निर्देशांक है, हिंदी में हम निर्देशांक कहते हैं, ठीक है। और, और टू और थ्री का, तो एक्स का वैल्यू टू है और वाई का वैल्यू थ्री है, तो ये आ गया यहाँ पर आपका यहाँ पर आ गया तो ये टू और थ्री हो गया। अब क्या करूँगा मैं इस लाइन को ज्वाइन कर दूँगा। मैं ज्वाइन कर देता हूँ। देख लो गाइस, बस मैंने ज्वाइन कर दिया, ठीक है? ज्वाइन कर दिया। ये जो इक्वेशन था, ये इक्वेशन किसका था? पहला x minus y equal to minus one ये जो था x minus y equal to minus one का था, ठीक है? उसी तरीके से मैं अब टेबल नंबर टू देख करके दूसरा ग्राफ बना लूँगा। टेबल टू है x का वैल्यू ज़ीरो है तो y का वैल्यू सिक्स है। तो x का वैल्यू अगर ज़ीरो है तो y का वैल्यू सिक्स है तो यानी कि ये यहाँ पर इंडिकेट करेगा, ये ज़ीरो और सिक्स हो गया, ठीक है? आपको समझ में आ गया होगा। दूसरा है, दूसरा जो है वो टेबल है हमारा टू और थ्री, ठीक है? तो x का वैल्यू टू होगा, x का वैल्यू टू है और y का वैल्यू थ्री है तो y का वैल्यू थ्री ये यानी कि ये यहाँ पर कट होगा। दूसरा आ गया हमारा टू और थ्री, यहाँ पर मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ तो मैं छोड़ देता हूँ, नहीं लिखता हूँ इसे, ठीक है। और तीसरा है फोर और ज़ीरो, मतलब x का वैल्यू फोर है, x का वैल्यू फोर है और y का वैल्यू ज़ीरो है, तो यानी कि ये यहीं पर कट हो जाएगी, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इन तीनों लाइन को ज्वाइन कर देता हूँ। ये कि, किसका था, फोर और ज़ीरो का, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, इन तीनों को यहाँ पर ज्वाइन कर देता हूँ, ठीक है। आप इसे अगर उसमें बनाओगे ग्राफ की कॉपी में तो आपका पूरा एक्यूरेट बनेगा। मेरा थोड़ा सा टेढ़ा बन रहा है क्योंकि ये मैंने एक्यूरेट यहाँ पर जो मैप है ना वो एक्यूरेट नहीं है इस इस वजह से, ठीक है। तो गाइस देखो आप, ये जो है हमारा कोऑर्डिनेट, ये एक तो ये कोऑर्डिनेट बन रहा है टू और थ्री का, ठीक है, और एक ये बन रहा है, ठीक है, और यहाँ पर ये ना माइनस वन पे कट रहा है, ठीक है। तो अभी देखो, अभी हम इसका कोऑर्डिनेट देखो, कोऑर्डिनेट्स are coordinates are क्या सब हो जाएगा। सबसे पहले देखो ये टू और थ्री है तो टू और थ्री बन गया, एक ये कोऑर्डिनेट बना, एक ये कोऑर्डिनेट बन गया, तो ये माइनस वन और जीरो का कोऑर्डिनेट है, ये माइनस वन और जीरो का कोऑर्डिनेट है, ये आ गया माइनस वन और जीरो का, ठीक है। और थर्ड कोऑर्डिनेट क्या है, फोर और जीरो, तो फोर और जीरो का ये थर्ड कोऑर्डिनेट बन गया। तो ये तीनों कोऑर्डिनेट हमारा बन गया और यही हमें पूछ रहा है, यही निर्देशांक, यही निर्देशांक कह रहा था, निर्देशांक बताओ इस ट्रायंगल का, ठीक है। ये हमने बना दिया। अब कह रहा है जो एक्स एक्सिस पे कौन सा बन रहा है, तो एक्स एक्सिस पे कौन सा बन रहा है, तो एक्स एक्सिस तो एक तो ये है और एक ये है, तो यानी कि एक बन रहा है माइनस वन और जीरो और दूसरा क्या बन रहा है फोर और जीरो, तो ये हो गया एक्स एक्सिस वाला। गाइस इसमें एक चीज़ और है, एक चीज़ क्या है और इसमें ये कह रहा है जब भी ये कभी ट्रायंगल बनेगा तो इस ट्रायंगल को आप क्या करो, हाइड कर दो। तो हम क्या करेंगे, ये जो ट्रायंगल बन रहा है ना इसको आप क्या करना, हाइड कर देना कलर से, ठीक है। ये आ गया, ये सवाल हमारा यहाँ पर बन गया, ठीक है। तो मैंने इसे क्या करा, पेन से ही हाइड कर दिया। तो आप इसे अच्छे से इस वीडियो को अगर एक बार में समझना आए तो आप दो बार देख लेना और अच्छे से इसे समझ लेना, ठीक है गाइज। Thank you, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और ये इस एक्सरसाइज का 3.2 का सबसे लास्ट क्वेश्चन था, ठीक है। अब मैं अगले वीडियो में 3.3 का क्वेश्चन लेके आऊँगा। Thank you, I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा।